जय हिंद cadets, welcome to Bhaav Vibhor channel. आज हम एक बी सर्टिफिकेट का लेटेस्ट क्वेश्चन पेपर है मेरे पास, उसे डिस्कस करेंगे। देखो, जो आपके बी और सी सर्ट के एग्जाम होते हैं ना, उसमें थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल का अंतर होता है, बाकी सिलेबस दोनों का सेम है। एंड आप देखोगे बहुत सारे क्वेश्चन, अगर किसी ने मेरा पुराना सी सर्ट वाला पेपर सॉल्व देखा है तो, और पहले बी सर्ट के भी बहुत क्वेश्चन पेपर अपलोड करे हैं, तो आप चेक करोगे कि क्वेश्चंस बहुत सारे रिपीट होते हैं। तो आपको प्रैक्टिस करते जाना है जिससे आपको एक आदत हो जाए कि हाँ ऐसे क्वेश्चन तो आते ही आते हैं, हमें तो पूछना ही है। जैसे leadership ट्रेट, इसमें भी पूछेगा, उसमें भी पूछेगा। कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो दोनों में पूछे जाते हैं मोस्टली, ठीक है। तो आज ये वाला हम डिस्कस करते हैं। देखो, पहला ही drill, fill in the blanks pattern भी देखो उसी तरीके का आपको थोड़ा फील आएगी जैसा पहला पेपर था। ऑल राइट, इसमें पहला पूछा है dash steps are taken in खुली लाइन चल। कितने स्टेप लेते हैं भाई खुली लाइन चल में? डेढ़ स्टेप, एक ठहरो, एक दो, एक और आधा स्टेप लेते हैं, ठीक है। One dash maximum number of steps allowed forward and backward. आगे और पीछे पे कितने मैक्सिमम नंबर स्टेप ले सकते हैं? एक एक ही लेते हैं, ले सकते हैं, मतलब एक एक ही ले सकते हैं मैक्सिमम, ठीक है। Distance between two heels in विश्राम position is, heel to heel का डिस्टेंस कितना बताया था? बारह इंच। ये ऊपर डबल कॉलन लग गया, ये कॉलन नहीं है, ये डैश है, डबल डैश, इंच पढ़ते हैं उसको, ठीक है। और टो टू टो का पूछ ले अगर, तो वो होता है अट्ठारह inch. Clear. One on the word of command parade पर, ये परेड पर सबको पता है फोर्टीन वन टू। ये पुरानी वीडियो में भी आप देखो कितने क्वेश्चन सिमिलर आते हैं, हालांकि ये बी सर्ट का और वो सी सर्ट का था, लेकिन जस्ट आप चेक करते चलो। Length of steps in double time march, length जो आपका स्टेप होता है उसकी लेंथ पूछी है थर्टी इंच। ये drill वाली वीडियो में मैंने पूरा टेबल करवा रखा है, उसे देख लेना जाके एक बार, है ना। Next question, what are the positions to be seen in सज दाहिने सज। ये सज दाहिने सज इसका पूरा नाम होता है, इसमें खाली उन्होंने दाहिने सज लिखा है। इसमें क्या होता है, इसका प्रोसेस पूछा है बेसिकली, करते क्या है सज दाहिने सज में। तो एक बार अगर आपने स्क्वाड में किया होगा तो आपको पता होगा, फिर भी मैं फटाफट से बता देता हूँ कि कमांड देते हैं सज दाहिने सज, तो एक बार कदम लेते हैं वन टू, फिर एक छिक पे आपका हाथ इधर राइट साइड में जाता है, जो पहले वाली फाइल होती है उन सबकी मुंडी भी राइट साइड में मूव हो जाती है। फिर छिक की आवाज़ आती है तो वो थोड़ा थोड़ा सा हिलते हैं, सेट हो जाते हैं, फिर छिक रुक जाते हैं, फिर लास्ट छिक पे हाथ नीचे। इसमें ध्यान देने की बात क्या है, जो एक्सट्रीम राइट, सबसे राइट में जो स्क्वाड के खड़े होंगे वो लोग हिलते नहीं हैं, वो तीन बंदे जो खड़े होंगे बिल्कुल स्ट्रेट खड़े रहेंगे, ठीक है। एंड जो सेकंड और थर्ड फाइल होती है वो अपना हाथ नहीं उठाते, वो खाली अपनी मुंडी को टर्न करते हैं। कुछ स्कूल्स में वो मुंडी भी टर्न नहीं करते, जस्ट तिरछी नज़र से देख के सेट हो जाते हैं। मैं क्लियर हूँ? इसको इंग्लिश में बना बना के लिख लेना या वीडियो पॉज करके इसमें लैंग्वेज देख लेना कैसे लिखा है। ऑल राइट, नेक्स्ट देखिए question number three, what are the points to be observed while saluting. अब सामने सलामी ठोक रहे हो तो उसके उस मतलब प्रोसेस बता दो और क्या क्या पॉइंट अपने दिमाग में रखने चाहिए सलाम ठोके हुए।
देखो जो आपका राइट हैंड होगा ना वो सर्कुलर मोशन में आता है आपकी उसके पास में, एंड जो आपकी इंडेक्स फिंगर होती है, इंडेक्स फिंगर कौन सी, अंगूठे के जस्ट बगल वाली फिंगर, वो आपकी आईब्रोज से ऊपर रेस्ट करती है, ठीक है। और keep the hand in a definite position, वही कि आपकी जो कोनी हो गई वो ज़मीन से पैरेलल होनी चाहिए सैल्यूट करते हुए, एंड फिर आपका हाथ एकदम कट के सामने आना चाहिए, है ना, smartly cut down hand smartly to the right position. Clear. अब इसमें लैंग्वेज देख लेना, बाकी आपको चीज़ें समझ आ गई होंगी, you can write. Next question है यहाँ पे, explain the position of cane when in सावधान पोजीशन। <clears throat> केन समझते हो क्या होता है? पायलटिंग करते हैं, चीफ गेस्ट को लेके आते हैं जो बच्चे, वो हाथ में एक डंडा सकते हैं जिसके आगे गोल लड्डू सा बना होता है, उसको बोलते हैं हम इंग्लिश में केन। क्या बोलते हैं? केन। तो इसमें पूछा है कि केन में कैसे खड़े होंगे <clears throat> सावधान पोजीशन में। देखो नॉर्मल सावधान पोजीशन होती है, आपका जो राइट हैंड होगा वो राइट हैंड अपनी जो ट्राउजर है उसकी जो स्टिचिंग है उस पर रेस्ट करेगा, वहाँ पे रुक जाएगा। एंड जो लेफ्ट हैंड होता है, लेफ्ट हैंड के बाजू में अटका के हम केन को पकड़ते हैं, दो तीन तरीके से पकड़ते हैं कि आपका जो थंब है वो उसके गोल से लड्डू होता है उस पर रेस्ट करता है ये, और चिन अप चेस्ट अप, बिल्कुल आंखें एकदम स्ट्रेट ऐसे, ये आपकी पोजीशन हुई सावधान, तो लिख देना, ठीक है, पढ़ लेना, इसमें इंग्लिश में क्या लिखा है वो पढ़ लेना। बाकी मेरा मकसद है कि आपको चीज़ें समझ में आ जाए ताकि आप लिख सको। क्लियर। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, राइट पॉइंट्स ऑफ आराम से stand ease in rifle drill. अब राइफल drill में आराम से कैसे करते हैं? आ, अपना अगर तुम स्क्वाड में खड़े हो विदाउट राइफल तो आराम से हाथ पीछे, वो विश्राम वाली पोजीशन होती है, बस थोड़ा सा रिलैक्स बॉडी को छोड़ देते हैं, ये वाला होता है। लेकिन राइफल में क्या करते हैं, right hand slides smartly on the bayonet of the standard. देखो राइफल को ऐसे उसके ऊपर बैरल के जस्ट नीचे से पकड़ के रखते हैं ना, हमारा हाथ रेस्ट पोजीशन में स्लाइड कर लेते हैं मैगजीन तक उसकी। Clear. Body relax, foot keep still, body को रिलैक्स छोड़ देते हैं, अपने कदम थोड़ा दूरी पे होते हैं जैसा विश्राम पोजीशन में होता ही है। On command squad squad right hand slide smartly down to begin again and position at stand at ease resumed. अगर आपको जैसे कमांड मैंने बोला ना स्टार्टिंग में हाथ अपना वो थक जाता है ऊपर पे ऐसे मोड़ के रखते हैं राइफल पे, तो स्लाइड के चले गए, लेकिन जब कमांड आते है स्क्वाड तो एकदम तुरंत हाथ को चटकी से ऊपर लेकर जाना है, पता नहीं चलना चाहिए, और रिलैक्स वाली पोजीशन में आ जाओ। ये हुआ, क्लियर है, सिंपल सा था। अगला देखो weapontraining, इसमें भी सबसे पहले फिल इन the blanks पूछे हैं। The size of flannel for cleaning is, flannel क्या होता है बताया था, चिंदी, चिंदी का साइज क्लीनिंग के लिए कितना होता है, फोर इंटू टू इंच, ये ऊपर डबल डैश होंगे, ये बात ध्यान रखना, फोर बाई टू इंच। ये तो सिंपल चिंदी हो गई। अगर पूछ ले सवाल ऑयल वाली चिंदी का साइज क्या होता है, तो four into one and half inch, साढ़े एक इंच, वो थोड़ी सी छोटी होती है इससे। Clear. Magazine capacity of S L R, कितनी गोलियां पड़ती है एस एल आर में, बीस rounds. Dash pressure are are to be found while pressing seven point six two S L R. Rifle को प्रेस करते हुए दो प्रेशर लगते हैं, कौन कौन से, ट्रिगर वाला लगेगा है ना, और एक गोली आगे की तरफ जाएगी और जो उसका बट होता है वो राइट शोल्डर पीछे की तरफ झटका देता है।
क्लियर है। Weight of magazine alone, magazine, खाली मैगजीन का वजन कितना होता है, नाइन ओज। कितना, nine oz. The capacity of S L R magazine, वही देखो सेम क्वेश्चन रिपीट कर दिया। उसकी कैपेसिटी मैगजीन की कितने राउंड उसके अंदर डल सकते हैं, कितनी गोलियां डल सकती है, twenty. Next question, what are action for mark safety. देखो ये आउट ऑफ सिलेबस का सवाल है तो ये आपसे पूछेंगे नहीं। बेसिकली ये सवाल पूछते हैं उन बच्चों से जो शूटिंग करते हो, उनके लिए है। ये बहुत ज़्यादा डेप्थ का क्वेश्चन है, ये समझ में भी नहीं आएगा, तो इसे छोड़ देना, नहीं पूछेंगे, मैं गारंटी देता हूँ, ठीक है। अगला देखिए eighth question, what are the difference between loaded rifle and charging the magazine. देखो loaded rifle, loading a rifle का मतलब हुआ कि आप, अ, एक राइफल के अंदर गोली डाल रहे हो, गोली को क्या बोलते हैं, राउंड, है ना, या एम्यूनेशन, उसके अंदर पे डाल रहे हो कुछ, तो हम कहेंगे उसके चैम्बर में, तो हम कहेंगे कि भाई राइफल जो है लोडेड है, ठीक है। चैम्बर वो उसके बोल्ट के पीछे वाला एरिया होता है जहाँ पे गोली डाल के फायर करते हैं डायरेक्ट तुरंत, है ना, ये चीज़ होगी। लेकिन चार्जिंग ऑफ मैगजीन का मतलब क्या हो गया कि खाली राइफल की बात नहीं हो रही अभी, जो मैगजीन होती है उसकी वो निकाल रखी है हमने अलग और उसको हमने चार्ज कर दिया। चार्ज कैसे करेंगे, उसके अंदर गोलियां भर दी, तो भरी गोलियों से, राउंड से भरी हुई मैगजीन को बोलते हैं चार्जिंग ऑफ या चार्जिंग द मैगजीन। क्लियर, बहुत सिंपल। अब देखो पॉइंट टू टू राइफल के कैरेक्टरिस्टिक्स पूछ लिए, पूरी राइफल की बहुत पार्ट मतलब इंपॉर्टेंट है टॉपिक, तो उसे भाई जरूर जरूर पढ़ लेना, मैंने उसके दोनों पार्ट्स बना दिए, ठीक है। कैलिबर का साइज पॉइंट टू टू जो आगे लिखा होता है वही होता है। वेट कितना है, nine L B S two oz. ये डीलक्स में बताया point two two mark four M K third वाली थोड़ी सी हैवी होती है, इससे ये उसके बारे में नहीं बताया है, लेकिन आपको दोनों याद करके जाने हैं, है ना। फिर वहाँ पे पूछ लेना एग्जामिनर से कि सर पॉइंट टू टू लिखा है कि कौन से वाली का लिखे, तो अगर वो बोले कोई स्पेसिफिक तो स्पेसिफिक का लिख देना, नहीं तो दोनों के छाप के आ जाना, क्योंकि हमें नंबर नहीं कटवाने किसी भी हालत में, ठीक है। लेंथ कितनी होती है इसकी, पॉइंट टू टू डीलक्स वाली की फोर्टी थ्री इंच या एक सौ दस सेंटीमीटर। इफेक्टिव रेंज पच्चीस यार्ड। मैगजीन कैपेसिटी पाँच rounds. Normal rate of firing पाँच होता है और रैपिड में इसको तीन गुना कर देते हैं, पंद्रह, दस से पंद्रह लिख देना, ठीक है। Ammunition point two two. Clear. Miscellaneous पहला क्वेश्चन देखो, what do you understand by nationalintegration. कहा था ना डायरेक्ट क्वेश्चन पूछते हैं। Nationalintegration means a feeling of togetherness and unity among the people of country. एकजुटता और यूनिटी, एकता की भावना को हम nationalintegration बोलते हैं। अब इसको एलोबरेट करके कैसे लिख सकते हो कि इतने सारे धर्म, जाति, नहीं, caste, culture, creed, ethnicity, language, linguistic groups, है ना, इनके होते हुए भी एक पर्टिकुलर कॉमन गोल होना किसी कंट्री का या एक यूनिटी की भावना होना, उसको nationalintegration बोलते हैं। एलोबरेट कर लोगे यार आपसे। नेक्स्ट देखिए fill in the blanks. Capital of Mizoram सबको पता है एजवॉल, यहाँ स्पेलिंग गलत लिखी है, एजवॉल की spelling A I Z W A L होती है, ठीक है। मथुरा सिचुएटेड इन, सबको पता है Uttar Pradesh. Delhi situated on the bank of river Yamuna.
Rank of army chief in India is general. ठीक है, क्या नाम है पूरा आर्मी चीफ का, मुझे कमेंट बॉक्स में नीचे लिख के बताओ, जल्दी बताओ। General M M Naravane. अब इसकी फुल फॉर्म क्या है वो आप लिखोगे, कमेंट बॉक्स में लिखना जरूर है। Institutions where A N Os are trained, A N O कहाँ पे ट्रेंड होती है? असिस्टेंट, एसोसिएट NCC ऑफिसर्स, वो कहाँ ट्रेन होते हैं? दो जगह होती है, एक तो ग्वालियर में और दूसरा कैंपटी के अंदर। ये ग्वालियर कैंपटी से कुछ याद आया? NCC फ्लैग के अंदर जो सत्रह लोटस हुए उनके बीच में जो जो दो डॉट होती है वो किसे रिप्रेजेंट करती हैं? इन्हीं को रिप्रेजेंट करती है, ग्वालियर और कैंपटी को। <clears throat> सबसे पहली वीडियो में बताया था मैंने ये। <clears throat> ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Name five adventure activity carried by NCC cadet. पिछली वाली वीडियो में मैंने ये दस लिखी थी, यहाँ पे पाँच ही लिखी है क्योंकि पाँच ही पूछ रखी है। ठीक है, माउंटेनियरिंग, ट्रैकिंग, साइकिलिंग और motorcycling, para jumping, parasailing, para sliding, you can write any five. ठीक है, write down NCC song in Hindi और इंग्लिश। देखो कितना जनरल क्वेश्चन पूछ दिया, आपको ये सॉन्ग पता होना ही चाहिए किसी भी हालत में। अब इसको याद कर लेना और एक बार लिख के देख लेना, क्योंकि लिखने में प्रॉब्लम आती है बच्चों को। याद तो है, गा तो देंगे, फिर वहाँ पे बैठ के ना गाने में लगे होते हैं कि इसके बाद कौन सी लाइन आएगी, थोड़ा याद आ जाए। <laughs> तो इसे लिख के देख लेना। ठीक है, NCC सॉन्ग लिख देंगे। किसने लिखा था NCC सॉन्ग मुझे बताओ? सुदर्शन फाकिर ने लिखा था ये वाला सॉन्ग। ये वाला है हम सब भारतीय हैं। इससे पहले कौन सा था? कदम मिला के चल, वो मुखदयाल सर ने लिखा था। वैसे उसे पूछेंगे नहीं, चलो आगे बढ़ते हैं। What is social service, what are the major social service activities carried out by NCC cadets. देखो कितने रिपीट होते हैं क्वेश्चन, किसी ने वीडियो देखी ना, दोनों से पता चल रहा होगा। <clears throat> सोशल सर्विस क्या होती है? किसी भी पुअर या नीडी पर्सन की हेल्प करना is called social service. Very simple. NCC cadet कौन कौन सी सोशल सर्विस करते हैं? जैसे ब्लड डोनेशन ड्राइव हो गया, रोड सेफ्टी रूल्स ड्राइव हो जाता है, polio awareness, AIDS awareness, helping during emergencies, या इसमें आप स्वच्छता पखवाड़ा, प्लांटेशन ड्राइव, ऐसे करके भी लिख सकते हो। क्लियर। अगला देखो, व्हाट इज map. देखो how general question, what are the advantages of map. Map होता है representation of a piece of land on a piece of paper according to scale. According to scale, एक स्केल के हिसाब से एक जमीन के भूभाग को हूबहू एक कागज या कपड़े पे दर्शाने को बोलते हैं हम map. क्लियर हो गया। अब इसके फायदे, इसके फायदे हैं कि we get an idea of the ground without actual picture. हमें जाके फोटो थोड़ी खींच के देगा कोई, भाई ये जगह जाना है तेरे को, नहीं, वो map दिखा देते हैं। विदाउट एक्चुअल ग्राउंड के हमें एक आइडिया मिल जाता है उस पर्टिकुलर ग्राउंड का। ये चीज़ इसमें अगर थोड़ा ज़्यादा मार्क्स का पूछ ले तो ये बता देना हम अपनी पोजीशन फाइंड कर सकते हैं, एनिमी की पोजीशन फाइंड कर सकते हैं इसके अंदर पे, है ना, कौन सी चीज़ कहाँ पे है वो कर सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं रेफरेंस के थ्रू, ऐसे करके लिख देना जो भी। क्लियर।
अगला देखो, write five uses of planting trees, पेड़ों के पांच फायदे। पूछ लिया बच्चों वाला सवाल, वही <laughs> more oxygen supply, healthy atmosphere, solution of problems, prohibition of flood, ठीक है, availability of more fertile soil, raw material for various household items and others. पेड़ से हमें क्या क्या फ़ायदे हैं लिख सकते हो, ये तो कोई भी पांच लिख देना, इसमें थोड़े हैवी से दिए हैं <laughs> बट आप आसान आसान से भी लिख सकते हो। Next question, what is civildefence? याद है पढ़ाया था disastermanagement में। civildefence होता है defence of a citizen by citizen, नागरिक के द्वारा नागरिक का बचाव, इसको बोलते हैं civildefence. क्लियर? जो बुकिश लैंग्वेज है ना वो इसमें छाप रखी है, वीडियो पॉज कर करके पढ़ते रहना उसको, लेकिन समझते चलो पहले, ठीक है। What is the duty and discipline? पिछली वीडियो में बताया था। डिसिप्लिन वो होता है एक अथॉरिटी, डिसिप्लिन में अथॉरिटी आ गई कि को-, किसी ऑर्गेनाइजेशन ने उसके रूल्स और अथॉरिटी के हिसाब से हमें कुछ फॉलो करने के लिए बोला है, that is discipline. लेकिन ड्यूटी होता है कि भगवान की इच्छा है या मेरे फ़र्ज़ है, मेरी कंसाइंस, मेरी अंतरात्मा ऐसा कहिए कि ऐसा करना चाहिए, ये सही चीज़ है, तो वो होती है ड्यूटी। क्लियर? ड्यूटी ये मोरल लीगल फोर्सेस से बाउंड होती है, है ना। Every citizen has a rights of right and certain duties to perform. अब ऐसा नहीं है कि ड्यूटीज़ की आपको, जैसे फॉर एग्जांपल अपनी घर के बाहर सड़कों को क्लीन रखना है, ये आपकी ड्यूटी है बेसिकली, है ना। पार्क्स वगैरह को आपको क्लीन रखना चाहिए, ये आपकी ड्यूटीज़ है, क्योंकि वो, अ, क्या चीज़ है हमारी गवर्नमेंट प्रॉपर्टीज़ या हम कहें पब्लिक प्रॉपर्टी। लेकिन अगर आप वहाँ पे कचरा डाल रहे हो तो ऐसा तो नहीं होता कि पुलिस वाले आगे उठा के ले जाते तुम्हें, नहीं भाई ऐसा नहीं होता। डिसिप्लिन में ऐसा हो सकता है, डिसिप्लिन में अगर आप अपने NCC के रूल्स वगैरह नहीं मान रहे तो रगड़ा मिलता है ना बढ़िया से, हाँ बस समझ जाओ। अथॉरिटी में डिसिप्लिन और गॉड्स विल में या कंसाइंस की बात जहाँ पे आएगी वो ड्यूटी। क्लियर हो गया? लिख लोगे आराम से एलोबरेट कर करके। ऑल राइट, नेक्स्ट देखो, what is man management? Hmm, what are the factors affecting man management? Man management क्या होता है? ये यूज होता है आर्मी के टर्म्स में, आर्म्ड फोर्सेस के अंदर, कि अगर आप मैन मैन मैनेजमेंट किसको बोलते हैं, बेसिकली टर्म आर्मी में यूज होती है, मैं कहना चाहता हूँ। Man management may be defined as the creation and maintenance of an effective and continent, continented unit. एक आप बहुत बढ़िया यूनिट, यूनिट समझ रहे हो, आपके सेक्शन वगैरह को जोड़ के एक टीम बना पाओ, ऐसे लिख सकते हो कुछ भी, कि उनका क्रिएशन और उनकी मेंटेनेंस एक इफे-, एक इफेक्टिव तरीके से आप कर पाओ, है ना। जो बंदा जिस चीज़ में परफेक्ट है उसको उस जगह फिट वगैरह करके अपना इतना एफिशिएंट बनाओ कि वो ज़्यादा से ज़्यादा हार्म पहुंचा सके किसको, एनिमी को, उसको इस इफेक्टिव तरीके से डिप्लॉय करना, ये हो जाता है अपना मैन मैनेजमेंट और what are the factors affecting man management. देखो मैन मैनेजमेंट का एम भी लिख दिया मैंने यहाँ पे। एम होता है मैन मैनेजमेंट का आर्म फोर्सेस में कि जितने भी पर्सनल्स हैं, जितने भी आर्मी के जो पर्सन हो गए, वो मेंटली और फिजिकली बिल्कुल तैयार हो बैटल के लिए, है ना, बिफोर बैटल भी और आफ्टर बैटल भी, पूरा जो जिस काम में निपुण है अगर आप उसको वही काम करने के लिए दोगे तो वो सबसे बेहतरीन करके दिखाएगा ना उस चीज़ को। तो ये समझ लो इस तरीके से। अब पूछने फैक्टर्स अफेक्टिंग मैन मैनेजमेंट कि कौन कौन से फैक्टर है जो इफेक्ट करते हैं मैन मैनेजमेंट को। ये है स्प्रेड ऑफ लिटरेसी, है ना, मटेरियलिस्टिक डिजायर्स, वेलफेयर स्टेट कॉन्सेप्ट या इन्फ्ले-, इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन होता है महंगाई। ये तीन चार चीज़ें हैं जो फैक्टर है मैन मैनेजमेंट को इफेक्ट करती है। अब ये याद करनी पड़ेगी, इसका कुछ मतलब तुक्का मैं कहाँ से दूँ, <laughs> ये याद करनी पड़ती हैं कुछ चीज़ें बिल्कुल, ठीक है। अब देखो एक्सप्लेन द फॉलोइंग, कुछ टर्म्स दिए हैं इसमें एक्सप्लेन करने के लिए, हो सकता है ये आपको किताब में ना मिले लेकिन बहुत जनरल सी हैं, आप इनका आंसर वैसे भी लिख पाओगे। जैसे डिफेंडेड पास्ट, डिफेंडेड पास्ट क्या होता है? The ground occupied by the section for defence. एक ग्राउंड था, एक किसी सेक्शन, सेक्शन पे कितने जवान होते हैं, कितने लोग होते हैं, दस, उन्होंने एक ग्राउंड को ऑक्यूपाई कर लिया, कब्जा कर लिया, किसके लिए? डिफेंस के लिए, कि यहाँ पे हम डिफेंस करेंगे, यहाँ पे हमला नहीं करेंगे, इसका बचाव करना है इस तरीके से, तो उसको हम बोलते हैं डिफेंडेड पास्ट। क्लियर। अगला देखो ऑब्जर्वेशन पोस्ट। ऑब्जर्वेशन पोस्ट क्या होती है? एक टैक्टिकल, एक ऐसी जगह है जैसे ब्लैक टॉप होगी, वो हमारी वहाँ पे हमने क्या कर ला, ऑब्जर्वेशन पोस्ट बना ली, तो उससे हम क्या करेंगे, ये चीनी वीनी क्या हरकतें कर रहे हैं, पाकिस्तान वाले क्या हरकत कर रहे हैं, तो इनकी खुराफातियों पर नज़र रखने के लिए तो क्या बनाते हैं उसके लिए, observation post, to observe the activity of enemy के लिए जो पोस्ट बनाई जाती है on a height, observation post होती है। क्लियर। अगला देखो, अगला है इसमें दिया है डिफेल्डेड पोजीशन। ये क्या होता है? डिफेल्डेड पोजीशन होती है an area of ground occupied by troops which is protected naturally from view and fire of flat trajectory weapons. एक ट्रूप था, एक यूनिट आर्मी की जोड़ जोड़ के एक ट्रूप था, उसने एक एरिया को वो कर लिया कैप्चर, ठीक है, और वहाँ पे छुपे हैं, दो दो तरह से कवर होता है, cover from view and cover from fire, तो वो दोनों तरीके से वहाँ पे छुपे हैं कि मतलब किसी को अगर गोली चलेगी तो गोली का भी असर उन पे नहीं होगा और दिख भी नहीं रहे हैं, इस इतने बढ़िया तरीके से छुप रखे हैं। इस चीज़ को बोलते हैं डिफेल्डेड पोजीशन। डिफेल्डेड पोजीशन ले ली उन्होंने, मतलब ना गोली गोली से भी छुपे हैं और फायर से भी छुपे हुए हैं ट्रूप्स हमारे। क्लियर। अगला देखो संतरी। संतरी दो दो जगह यूज़ होगा, एक एक तो क्वार्टर गार्ड में यूज़ होता है, जो सारी मतलब गार्ड और चले भी जाते हैं तो हथियार और वेपन्स उन सब की क्या करता है, देख रेख, निगरानी बेसिकली उसको बोलते हैं, ये टर्म नहीं आ रही थी, निगरानी करता है, उसको बोल देंगे संतरी। एक तो एक होता है संतरी, वन ऑफ द पर्सन, एक ऐसा आदमी जो अपॉइंट किया जाता है किसी भी सेक्शन के द्वारा जो एक अर्ली वार्निंग दे देता है कि हाँ भाई यहाँ पे एनिमी आगे है। वैसे स्कॉट भी यही काम करते हैं, वो आईज एंड ईयर्स होते हैं, लेकिन ये वाला वही बंदा कि थोड़ा सा तू आगे चल ले और हम सारी ट्रूप पीछे आ रही है ना, तो थोड़ा पहले ही आगाह कर देना, उसको भी संतरी बोलते हैं। क्लियर। अगला देखो इनफ्लेडेड फायर। इनफ्लेडेड फायर होता है कि सामने टारगेट है और तुम यहीं से गोली चला रहे हो, उसको बोलते हैं इनफ्लेडेड फायर। और एक होता है डिफ्लेटेड। डिफ्लेटेड मतलब एनिमी सामने सामने फायर नहीं हो रही, बिल्कुल छुप के चल रही है कहीं से गोलियाँ, पता ही नहीं उसे गोली कहाँ से आ रही, हम कहीं आड़ उड़ में छुपे हुए हैं वहाँ से गोली चला रहे हैं, ये वाला काम होता है। क्लियर हो गया ये। अगला देखो व्हाट इज इकोलॉजी। देखो दो, दो टर्म आती हैं, चैप्टर का नाम हमारा दो ही था, <clears throat> दो टर्म से बना था, इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी। इन्वायरमेंट हो गया अपना परि-, पर्यावरण आसपास का, इकोलॉजी हो जाती है स्टडी ऑफ रिलेशनशिप बिटवीन और, और क्या लिखा है ये, relationship of organisation with living and non living organ, non living environment. ये एक साइंस है basically, ecology is a science. इसमें, अ, साइंस है तो कुछ पढ़ेंगे इसके अंदर, क्या पढ़ेंगे, रिलेशनशिप पढ़ेंगे कि संबंध कैसा है और ऑर्गेनाइजेशन के बीच में और लिविंग और नॉन लिविंग, अ, जो इन्वायरमेंट है उनके बीच में कैसा तालमेल बैठ रखा है, इसकी स्टडी साइंस वो इकोलॉजी के अंदर आती है। क्लियर। अगला देखो 22 question, how we maintain ecological balance. Ecological balance हम कैसे मेंटेन करेंगे, पॉइंट्स देख लो इसके फट-, फटाफट से। By afforestation, development of forest की वजह से कर सकते हैं हम। By preventing killing and hunting of animals, की अगर इनको नहीं मारेंगे तो इकोलॉजिकल बैलेंस बना रहेगा ना। By controlling over population, population को कंट्रोल करके। By maintaining proper, uh, biotic and abiotic environment, की ये चीज़ कि जैसे जंगल है ना तो वो भाई उनके बायोटिक उन लोगों के रहने के लिए है, उनके अंदर एनिमल्स की कुछ स्पेस है वो उसके लिए है, है ना, ये नहीं कि <clears throat> उसके बीच में सड़क निकाल के ले जा रहे हैं, तो ऐसे इकोलॉजिकल बैलेंस थोड़ा ना बना रहेगा। अगला देखो बाय कंट्रोलिंग पोल्यूशन, पोल्यूशन कम करेंगे तब भी इकोलॉजिकल बैलेंस हम बना के रख सकते हैं। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, draw the conventional sign of the following. अब मेटेलिक रोड माइलस्टोन, इसका एक स्ट्रेट लाइन होता है, माइलस्टोन का, माइलस्टोन का एक वो बन जाता है डब्बा सा ऊपर, कैम्पलिंग ग्राउंड घास घास सी बन जाती है, ग्रेव्स में भी घास घास, सर्वेयर ट्रीज, ट्रीज जैसे सिंपल सा ट्री बन जाए। इसको अगर और क्लियर देखना है तो map वाली वीडियोस आप देख लेना, उसमें आपको क्लियर हो जाएगा। क्लियर। अगला देखिए, name 5 wild life sanctuaries in India. कौन कौन सी वाइल्ड, कोई भी 5 वाइल्ड लाइफ सेंचुरी लिख लेना जो आपको याद हो। मेरे को जो, जो थी मैंने वो वाली छाप दी यहाँ पे। Gir national park wild life sanctuary Gujarat के अंदर है, Bandipur national park Karnataka, Kaziranga national park Assam, Corbett national park Nainital Uttarakhand, Dudhwa, uh, national park ये है लखीमपुर उत्तर प्रदेश, रोहिया नेशनल पार्क कुल्लू हिमाचल प्रदेश। कोई भी 5 लिख देना जो आपको याद हो, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, what is first aid, what are the principles of first aid. <clears throat> अब फर्स्ट एड क्या होता है ये तो सबको पता होता है, लेकिन उसके प्रिंसिपल्स आपको याद करने पड़ेंगे, क्योंकि देखो ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछते हैं। अब इसमें प्रिंसिपल रटने ही पड़ेंगे किसी तरीके से, जैसे leadership ट्रेट्स मैंने बोला रटने ही पड़ेंगे, ऐसे कुछ चीज़ें पॉइंट वाइज रटनी होती है क्योंकि इनके खाली पॉइंट लिखने नंबर मिल जाते हैं। तो फर्स्ट एड सबको पता है, इंजर्ड पर्सन को असली मेडिकल सुविधा देने से पहले वाली जो सुविधा दी जाती है, है ना। An immediate help given to the patient, given to the injured person और given to the casualty is called first aid, ठीक है। अब इसके फर्स्ट एड के प्रिंसिपल्स देख लो, याद करने हैं ये सारे। Observation, tact, resourcefulness, skill, sympathy, perseverance, judgement, nervous system, ये जितने हैं याद करना है इन्हें अच्छे से, ठीक है। नेक्स्ट देखिए <clears throat> question number 26, what aid can the NCC cadet provide to the civil authorities during war और नेशनल क्लैमिटीज। अब किसी से युद्ध छिड़ गया है ना, तो NCC कैडेट क्या भूमिका निभा सकते हैं। हम एक रिजर्व फोर्स ही तो हैं बेसिकली NCC कैडेट्स। तो कभी युद्ध हुआ और उनको लगा कि भाई किसी जगह पे ज़रूरत है मोर जवानों की, तो वो हमें वहाँ पे डिप्लॉय करेंगे। अब किस किस कामों में डिप्लॉय करेंगे, वो काम क्या क्या है ये पूछे बस। जैसा पहला ट्रैफिक कंट्रोल में कर सकते हैं, हाँ भाई ठीक है। Aid to civil injured person, उनकी तभी तो हेल्थ एंड हाइजीन से तो पढ़ाते इसमें ताकि ठीक हो सके। अगला देखो <clears throat> ये है हॉस्पिटल टू देखभाल, घायल ख्याल की हॉस्पिटल टू देखभाल, मतलब हॉस्पिटल वाले वगैरह का होता है, क्योंकि फर्स्ट एड वगैरह सारी चीज़ें सिखा देते हैं बढ़िया से हमें, ठीक है ना। सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की संभव मंडल, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन संभाल सकते हैं हम लोग, है ना। डॉक्यूमेंटेशन वगैरह का वर्क भी बहुत अच्छे सिखाया होता है। मिलिट्री एंड सिविल इक्विपमेंट की सुरक्षा, हाँ भाई उनकी सिक्योरिटी वाली ड्यूटी में लगा सकते हैं जहाँ पे हमारे मिलिट्री या सिविल इक्विपमेंट रखे हैं, ठीक है। अगला देखो <clears throat> विद्युत घायल व्यक्ति को नज़दीकी हॉस्पिटल में पहुंचाने में मदद। अरे यार इसको Hindi में मत लिखना, इसे इंग्लिश में लिख लेना कन्वर्ट करके, ठीक है। जो इंजर्ड पर्सन है उसको फटाक से हॉस्पिटल में पहुंचाने में हम हेल्प कर सकते हैं। सबको आती है गाड़ी गुड़ी एक्टिवा चलाई तो आती होगी कम से कम, बाइक वगैरह, है ना, तो उस तरीके से या साइकिल से, है ना। घायलों के अभी अभिभयोगों में मदद, I don't know ये क्या लिखा है, बट अभिभावकों मतलब जैसे पेरेंट्स को बोलते हैं बेसिकली अब अभिभावक ना, तो कोई वॉर वगैरह में इंजर्ड पर्सन की हम हेल्प कर सकते हैं। ये पॉइंट बिल्कुल काट देना यार, ये समझ नहीं आया मेरे बिल्कुल, ठीक है। तो ये लिख सकते हो आप, ये तो पता ही होगा, सिंपल सिंपल सी चीज़ें हैं। ऑल राइट, अगला देखो leadership ट्रेट्स, leadership ट्रेट, ये आंसर इसमें गलत लिखा है, मैं PDF दूंगा उसके अंदर भी ये गलत होगा, तो सेम मत छाप के आना, पेपर में नंबर कट जाएंगे। इसमें एन्यूमरेट, एन्यूमरेट होता है कि काउंट या राइट डाउन, मतलब उसका leadership ट्रेट्स। अब leadership ट्रेट पूछें, जितने नंबर का क्वेश्चन होगा उतने छाप देना, मोस्टली 10 आपको याद होने चाहिए। कौन कौन से होते हैं, Alertness, bearing, Dependability, decisiveness, decision making power, enthusiastic और sense of discipline, sense of humour and और कौन कौन से होते हैं भाई, बस यही होता है, Alertness, बाकी एंथुजियाज्म। कोई भी टेन लिख देना यार जो तुम्हें याद हो, मेरे तो टेन हो जाएँगे मेरे ख्याल से, <laughs> हो गए होंगे। ठीक है, ठीक है, अगला देखते हैं question, what are the roles. अच्छा इसको, इसका आंसर मैं कमेंट बॉक्स में दे दूँगा, चलो ठीक है ना, कमेंट बॉक्स देख लेना, उसमें मैं इसका आंसर लिख दूँगा पूरे दस बारह पंद्रह जितनी भी है। वैसे मैंने जो leadership वाली वीडियो है ना उसके अंदर बहुत सारे लिखवा रखे हैं बिल्कुल लाइन वाइज, तो कोई भी दस आप लिख देना उसमें से देख के, ठीक है। नेक्स्ट देखो, <clears throat> what is the role of cadets towards society. Society के प्रति NCC कैडेट्स का रोल ये पूछा है। हेल्पिंग ड्यूरिंग कैलामिटी, हाँ भाई कोई आ गई मुसीबत विपदा, नेचुरल डिजास्टर हो गया या मैन मेड हो गया, तो उसमें हेल्प करना फट से। Maintenance and, uh, maintaining the feeling of nationalism, राष्ट्रभक्ति या देशभक्ति की भावना को दूसरों के अंदर भी जगाना। मेंटेनिंग डिसिप्लिन, हाँ भाई होते ही है, यही चीज़ तो सिखा रहे हैं, एक ही चीज़ तो सिखाई है तब से, discipline. <laughs> Contribution to the government services, government services होती हैं उसके अंदर पे भी कॉन्ट्रीब्यूट करना, ठीक है। पार्टिसिपेशन इन सोशल सर्विसेज, जो सोशल एक्टिविटीज़ ऊपर पड़ी सोशल सर्विस, उनके अंदर पे एक्टिवली फर्स्ट पार्टिसिपेट करना, क्लियर। अगला देखो स्पेशल सब्जेक्ट के सवाल पूछे इसमें कुछ। टोटल एक सौ पाँच होता है स्पेशल सब्जेक्ट। जो स्ट्रेटजी वाली वीडियो है ना उससे चेक कर लेना एक बार, आपको पता चल जाएगा, वो बहुत अच्छी बनाई थी मैंने। ऑल राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Write down five uses of service protractor. Service protractor वो होता है फाइव बाई फिफ्टीन सेंटीमीटर का एक स्केल होता है ब्लैक से कलर का, उससे हम बेसिकली bearing नापते हैं किसके ऊपर, map के ऊपर। map के ऊपर अगर bearing नापनी है तो हम सर्विस प्रोटेक्टर का यूज़ करते हैं, और अगर हमें ग्राउंड के ऊपर, अ, bearing नापनी है तो उसके लिए हम compass का यूज़ करते हैं, क्लियर है। अब इसमें यही पूछा कि कोई पांच तरीके, पांच फायदे पूछ लिए उसके सर्विस प्रोटेक्टर के, हमें तो एक ही पता है। चलो आगे पढ़ते हैं और क्या क्या है। Plot and measure bearing on paper और, अ, ऑन अ map, कि bearing मेजर करना किस पे, map पे, ये तो, ये तो जरूर लिखना सबसे पहला, <laughs> ठीक है। Measure distance in inches correct up to one by hundred, one to hundred yards basically, ये, अ, उसका डिस्टेंस हम मेजर कर सकते हैं, उसमें कुछ यूनिट्स दी होती हैं, ठीक है। अगला measure distance in yards, metres और miles on a map by using appropriate scale. देखो वो स्केल map पे होगा बेसिकली सारा काम, वो map पे ही काम आती है, आप ज़मीन पे उसका कुछ नहीं यूज़ है, ग्राउंड पे है ना, map पे काम आता है सर्विस प्रोटेक्टर। तो अब map पे हम डिस्टेंस पता कर सकते हैं कि इस पर्टिकुलर पॉइंट से लेके इस पर्टिकुलर पॉइंट का कितना डिस्टेंस है, वो हमें सर्विस प्रोटेक्टर से पता चल जाता है। किसी भी यूनिट में हम उसे निकाल सकते हैं, मीटर में निकाल लो, माइल में निकाल लो, है ना, कि किसी भी अप्रोप्रिएट स्केल के हिसाब से, ठीक है। To use grid bearing on map, इसे हम ग्रिड bearing जो होती है वो हम पता कर सकते हैं किससे, सर्विस प्रोटेक्टर से map के ऊपर। To draw grid bearing on paper, हम पेपर पे ग्रिड bearing अगर हमें ड्रॉ करनी है तब भी हम किसका, सर्विस प्रोटेक्टर का यूज़ करते हैं। ये पॉइंट उन्हें ज़्यादा अच्छा समझ में आया होगा जिन्होंने map में ये चीज़ पढ़ी है, फाइंडिंग our own position. अपनी जब ओन पोजीशन हम फाइंड करते हैं ना तो हम सर्विस प्रोटेक्टर की यूज़ करके दो बार bearing ड्रॉ करते हैं, वो इंटरसेक्शन वाला पॉइंट हमारी पोजीशन होती है ऐसे करके, अगर वो पढ़ा होगा तो। तो हम ड्रॉ करने में भी काम आती है, मेजर करने में भी काम आती है, है ना, फाइंड करने में काम आती है, ये सारी चीज़ें। क्लियर हो गया ये। नेक्स्ट देखो seven point six two M M S L R and L M G, self loading rifle और लाइट मशीन गन। इसमें पॉइंट टू भी ऊपर पूछ ली, देखो सारी पूछ रखी है, राइफल बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पढ़नी पड़ेंगी सारी, ठीक है। तो seven point S L R का देखो कैलिबर का size seven point six two M M, weight कितना होता है, साढ़े चार किलो के करीब, four point four K G. Effective range इसकी तीन सौ यार्ड होती है। Scale of ammunition on weapon hundred rounds का स्केल होता है। यूनिट रिजर्व आर्म्स भी हंड्रेड राउंड्स, ठीक है। नॉर्मल रेट ऑफ फायर कितना होता है, बेसिकली अगर ये क्वेश्चन आपका उसका हुआ ना, मैं इसकी ट्रिक बता रहा हूँ आपको एक, अगर दस नंबर का क्वेश्चन हुआ तो कोई पाँच पाँच छः चीज़ें एस एल आर की लिख देना, कोई पाँच छः चीज़ें एल एम जी की लिख देना, है ना, ये दस ही का होगा बेसिकली। लेकिन अगर ये ज़्यादा का होता है तो फिर सात आठ सात आठ जितनी आप लिख पाओ। उसमें भी मैं बता देता हूँ कि कैलिबर लिख देना seven point six two, ammunition लिख देना यही, राउंड का साइज़ लिख देना यही, चैम्बर का साइज़ लिख देना यही, क्योंकि सारे सेम होते हैं। <laughs> तो चार तो वैसे ही हो गए। <laughs> तो इसमें अगर दस दस का पूछा है, बीस नंबर का सवाल है तो ऐसे कर लेना। मैं क्लियर हूँ? आगे देखो कहाँ थे हम। Normal rate of fire five round per minute, ठीक है। रैपिड रेट में बीस से तीस राउंड पर मिनट। मैगजीन कैपेसिटी बीस राउंड की सबको पता है। मुजिल वेलोसिटी दो हज़ार सात सौ फीट पर सेकेंड, ठीक है। अब आ, क्या लिखा है, मैगजीन वेट, खाली मैगजीन का कितना वेट होता है, point two five five K G, ठीक है। और फील्ड मैगजीन का point seven zero nine K G. All right, अगला है seven point six two M M L M G. अब इसमें भी seven point six two M M क्या होगा, इसका कैलिबर का साइज़ या इसके एम्यूनेशन का साइज़ या इसके राउंड का साइज़, है ना, या इसके चैम्बर का साइज़, यही होगा सारा। अब इसका वेट नाइन पॉइंट टू के जी होता है एल एम जी का, ठीक है। साइक्लिक रेट ऑफ फायर चार सौ से <clears throat> पाँच सौ राउंड्स पर मिनट साइक्लिक में, बहुत ज़्यादा कर लेती है ये। मैगजीन वेट कितना होता है, point three nine five K G M T का, और फील्ड का होगा one point one zero six K G. Muzzle velocity वही सेम दो हज़ार सात सौ feet per second. Length of barrel one one three zero metre, ठीक है। Length with barrel, length with barrel मतलब पूरी राइफल का साइज, लेंथ विद बैरल ये होगी one one three zero M M, and length of barrel, length of barrel मतलब खाली बैरल का साइज, पूरी राइफल नहीं लेनी, तो वो होगा six twenty one M M. Clear हो गया।
अगला देखो, <clears throat> what are the main parts of magnetic compass. Compass, compass के पार्ट्स पूछे हैं, कोई से भी लिख देना। अगर इसमें कोशिश कर सको तो ड्रॉ, मतलब एक डायग्राम अगर आप निकाल सको तो वो, वो सिखाऊँगा। अभी एक वीडियो map की बना रहा हूँ मैं, तैयारी चल रही है उसकी, तो उसमें ड्रॉ करना सिखा दूँगा पूरा <clears throat> कैसे करते हैं compass को ड्रॉ, है ना। तो उसमें ज़्यादा नंबर मिलने के चांस होते हैं कि बच्चे ने एफर्ट किया है, उसको भी पता चल जाता है जो चेक कर रहे हैं ना कॉपी की, हाँ इसे पता है, सच में पता है चीज़ें। <clears throat> ठीक है, तो क्या क्या होता है भाई उसके अंदर? प्रिज्मेटिक compass है तो प्रिज्म तो होगा ही, ठीक है। प्रिज्म होता है, हेयर लाइन होता है, मिल्ड when होता है, lubber line, arrow head, lid, notch, hinge, touch, card, clamping screw, window, setting web, direction mark, ये सारी चीज़ें, ठीक है। अगला देखो, name any five trench used in army. Trench होता है बेसिकली गड्ढा खोद दिया एक लाइन में, है ना, एक रेक्टेंगुलर सा गड्ढा खोद दिया बहुत दूर तक, उसको हम ट्रेंच बोलते हैं। खाई <laughs> ट्रेंच का अगर मतलब समझो ना बिल्कुल Hindi में तो उसको खाई होती है वो, लेकिन नहीं भाई इंसान के छुपने के लिए होता है, जिसके अंदर पूरा जो सोल्जर है वो चला गया, बस उसकी थोड़ी सी मुंडी बाहर रहती है ताकि वो राइफल से निशान लगा सके छुप के, है ना, इसलिए। तो उसके तरीके पाँच ट्रेंच पूछे हैं, लिख देना। थ्री मैन फायर ट्रेंच होता है, टू मैन फायर ट्रेंच होता है, तीन मैन फायर ट्रेंच समझ में आ रहा है, तीन लोगों के लिए गड्ढा खोद रखा, दो लोगों के छुपने के लिए गड्ढा खोदा, जैसे ओपन फायर ट्रेंच हो जाता है। Cover fire trench, cover fire trench में ऊपर वो बुश वुश रख लेते हैं, बिल्कुल नहीं पता चलता भाई कोई है भी या नहीं है, है ना। Crawling fire trench, crawl, crawling fire trench सुरंग टाइप का वाला जो होता है, है ना। एल एम जी बंकर होते हैं, है ना, बंकर फायर मैन ट्रेंच होते हैं। क्लियर हो गए या भूलोगे तो नहीं, ईजी है। नेम टाइप्स ऑफ पेट्रोल, अब पिछली वीडियो में बताया था टू टाइप्स ऑफ पेट्रोल होती हैं, कौन कौन सी, एक तो रेसी पेट्रोल होती है एंड एक होती है आपकी प्रोटेक्टिव पेट्रोल। अब थोड़ा सा डिफाइन भी कर देते हैं उनको भाई क्या क्या होती है, अगर ये पाँच नंबर में पूछा तो डिफाइन जरूर कर देना, है ना। The M जो रेसी पेट्रोल होती है, जो रेसी पेट्रोल होती है उसका काम क्या होता है कि बिल्कुल चुपचाप चुपके से ना, सीक्रेटली, जो without getting involve in fight, लड़ाई लुड़ाई किए बिना जो इंफॉर्मेशन होती है और ये सारी चीज़ें जानकारी जो होती है वो सबको इकट्ठा करना, ये किसका काम हो गया, रेसी। छुपते छुपाते बिना लड़े लुड़े शरीफ से लोग होते हैं बिल्कुल, है ना, लेकिन इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन वगैरह जो है निकाल के लेके आगे, ये वाला काम। प्रोटेक्टिव पेट्रोल, हाँ रेसी क्लियर हो गया। प्रोटेक्टिव पेट्रोल क्या होते हैं, ये वो होंगे जो फाइट में इन्वॉल्व होते हैं, <laughs> वो वाले रेसी वाले लड़ते नहीं, शरीफ होते हैं। प्रोटेक्टिव वाले लड़ाई भी कर सकते हैं, है ना, प्रोटेक्टिव ड्यूटीज़ में इन्वॉल्व होंगे basically. And <clears throat> they deny the approach to enemy patrol, मतलब अगर पेट्रोल आ रही है ना हमारे देश में, वो भी तो अपने जासूस भेजेंगे ना हम उसके लिए जानकारी के लिए, तो उनको पीट पाट के कूच काच के भगाने का काम किसका होगा, प्रोटेक्टिव पेट्रोल का। और अगर इनको भी कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है तो उसको भी बिल्कुल एनिमी की, तो फटाफट से वो वाली इन्फॉर्मेशन भी पास ऑन करना हायर ऑफिशियल्स को, ये वाला इनका काम होता है। क्लियर हो गया। अगला देखो, डिफाइन the following, ground पूछे हैं, अब देख लो, पहले मैं ही बता देता हूँ। ब्रोकन ग्राउंड, ब्रोकन मतलब बहुत अनइवन होगा, टूटा टाटा होगा। अब इसमें और टर्मिनोलॉजीज कैसे कैसे यूज होती है, जिसमें नाला हो या बंक्स हो, है ना, फील्ड ग्राउंड, ये सबसे बढ़िया होता है इन्फेंट्री, जो सबसे पैदल जो हमला करते हैं ना जवान, उन, उन सब के लिए उसको इन्फेंट्री बोलते हैं, पहली टुकड़ी जो वा-, वार करती है। तो ये ब्रोकन ग्राउंड के लिए, समझ गया, ब्रोकन ग्राउंड बिल्कुल ऊ-, ऊंचा नीचा उबड़ खाबड़, बिल्कुल देसी भाषा में अगर समझो तो। डेड ग्राउंड, डेड ग्राउंड ये होता है जो ऑब्जर्वर को दिखाई नहीं देता। जैसे मैं यहाँ से देख रहा हूँ तो मेरे को पूरा ग्राउंड दिखाई दे रहा है, लेकिन अगर बीच में कोई खड्डा है तो वो मेरे को दिखाई नहीं देगा, मैं उसके अंदर थोड़ा ना घुस के देखूंगा, इतनी दूर से देख रहा हूँ बिल्कुल स्ट्रेट, तो वो डेड ग्राउंड के उसमें, अ, काउंट हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> ओके, अ, अगला देखो फ्लैट एंड ओपन ग्राउंड, नाम से ही क्लियर है, फ्लैट होगा ओपन होगा। इसके अंदर पे कवर, कवर मतलब समझ रहे हो, घास हो गया, फूच, झाड़ झंकाड़, पेड़, ये सब नहीं होंगे, सब कुछ सपा सपा होगा, बुशेस, हिंजेस, है ना, ये सब कुछ कुछ नहीं होगा। अ, ये इन्फेंट्री के लिए बिल्कुल वो नहीं होता, क्योंकि भाई लड़ाई कैसे करेंगे, इसमें छुपे कहाँ, क्या क्या करे, कुछ कुछ मिलेगा ही नहीं छुपने के लिए भी, क्योंकि कवर बहुत कम है। तो ये इन्फेंट्री के लिए बिल्कुल सूटेबल नहीं होता, अच्छा नहीं होता flat, flat and open ground, clear. अगला देखो what is back bearing, और इनकी बैक bearing पूछी है, तीस डिग्री दे रखी है और दो सौ बीस डिग्री दे रखी है। ये bearing वाली वीडियो देख लेना, इसके क्वेश्चन पिछली वाली वीडियोस में भी बहुत पूछे गए हैं, पता नहीं ये इसके क्वेश्चन बहुत आ रहे हैं भाई, जरूर देखना इसको, है ना। तो bearing, जैसे मैं ऑब्जर्वर तो किसी पॉइंट की bearing निकाल रहा हूँ अपनी साइड से तो वो फॉरवर्ड होगी, लेकिन अगर ऑब्जर्वर की तरफ से निकालूँ अपनी पोजीशन तो वो बैकवर्ड bearing हो जाती है, है ना। ये bearing वाली वीडियो में और क्लियर है, डायग्राम से करवा रखा है, उसे देख लेना, और कैलकुलेट कैसे करते हैं वो भी वहीं सीखना जाके, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, <clears throat> what are the factors that makes thing, factor बताओ थिंग विजिबल होने के, कोई भी पांच लिख देना, मैंने यहाँ पे कितने लिखे हैं, छः सात लिखे हैं, ठीक है। शेप उसका, या सरफेस, या शेडो, या स्पेसिंग, या सिलहुट, या उसकी शाइन, या उसका मूवमेंट, ये हमें उस चीज़ को विजिबल करवा देते हैं। उसकी शेप कैसे उससे हम पता, या मूव कर रही है वो पता चल जाता है, है ना, या उसकी पर्टिकुलर सामने वाले सोल्जर की बेल्ट में कुछ शाइन मार दी, कुछ ऐसा हो गया तो एकदम पता चल जाता है कि यहाँ पे कोई बंदा है, या उसकी शेडो से। तो बहुत सारे तरीके लिख देना, याद कर लेना। और ये हमारा लास्ट क्वेश्चन, ये पूछ रहे हैं what is the aim of ambush. Ambush मतलब क्या होता है? एम्बुश मतलब होता है घात लगा के हमला करना, समझ गए, घात लगा के छुप के बिल्कुल हमला करना। अब एम क्या होता है, हम घात लगा के हमला क्यों करेंगे भाई, इसका एम पूछ रहे हैं। तो ये देखो डिस्ट्रॉय मैनी एनिमीज, हाँ भाई बहुत सारे एनिमीज को मार देना, उनके व्हीकल्स को डैमेज करना, उनके animal transport as much as possible. अगर घात लगा के तुम पहले से तुम्हें पता है ना कि इस पर्टिकुलर एरिया से एनिमी की ये टुकड़ी गुजरने वाली है, तो हम वहाँ पे घात लगा के बैठ गए, छुप छाप के सारे अपने अच्छे अच्छे हथियार लेके बैठ गए, और उन्हें जितना ज़्यादा डैमेज कर सकते हैं, जितना ज़्यादा डिस्ट्रॉय कर सकते हैं उतना डिस्ट्रॉय करना, ये इसका मकसद हुआ। एम मतलब मकसद उस चीज़ का, है ना। अगला देखो obtained information at intelligence value, for example identification and documents.
ये घात लगा के यही खाली हमले के लिए नहीं, जैसे कोई रॉ एजेंट हो गया वो भी तो ऐसे छुपते छुपाते जाते हैं किस चीज़ के लिए, एक तो इंफॉर्मेशन जो कोई पर्टिकुलर बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन है, अच्छी इन द सेंस कि मतलब उनके लिए ख़राब है, हमारे लिए बहुत बढ़िया हो जाएगी अगर हमें मिल गई तो, उनकी टैक्टिक्स कैसे वो हमला करने वाले हैं, उन सबकी इंफॉर्मेशन गैदर करने के लिए ये चीज़, ठीक है। Harass hills so that they use increase number of troops on purely protective duties. छुप के कहीं हमला वमला कर देते हो ना किसी एरिया में, जैसे एम्बुश लगा के आपने अरुणाचल प्रदेश वाले एरिया में कुछ सोल्जर्स पे हमला कर दिया, तो चाइना क्या करेगा, तुरंत वहाँ पे बहुत सारे सोल्जर डिप्लॉय कर लेगा। तो हमें पता है कि भाई हमें कश्मीरी वाले एरिया से सोल्जर अगर कम करवाने तो यहाँ पे डिप्लॉय करवाने पड़ेंगे, तो वहाँ पे जाके कुछ हरकत कर दो ऐसी एम्बुश वाली, है ना, तो <laughs> वो वाले सोल्जर उधर आ जाएँगे। तो बेसिकली उनका ध्यान भटकाने के लिए भी वाले एम्बुश वाला काम किया जाता है। क्लियर है, लिख दोगे इसके पॉइंट। तो उम्मीद है वीडियो समझ में आई होगी, अच्छी लगी होगी। अपने पूरे स्क्वाड वाले बच्चों के साथ में शेयर कर देना, सबका भला होगा, क्योंकि तुम वही यूनिटी एंड डिसिप्लिन में जीना सीखो, NCC कैडेट हो, ठीक है। <laughs> ठीक है, आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।